हेलो फ्रेंड्स, आज के दूसरे स्टॉक में हम जिस कंपनी को एनालाइज करेंगे, जिसकी रिक्वेस्ट आई है, उसका नाम है J S W Infra. Disclaimer है, कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, हम सिर्फ स्टॉक को एनालाइज सीखने के लिए। बाकी जो भी आपने बाय या सेल का बटन दबाना है वो आपको खुद दबाना पड़ेगा, ठीक है। मेरी तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। शुरुआत हम हमेशा की तरह फंडामेंटल से करेंगे। फंडामेंटल को अगर हम देखें तो अर्निंग्स इसकी गुड है, अच्छी हैं, प्राइस स्ट्रेंथ भी इसमें ठीक ठाक है, बाय डिमांड बहुत अच्छी है और जो आज की डेट में सेक्टर में डिमांड है वो भी अच्छी है इंफ्रा में। बाकी उनतीस पॉइंट चार करोड़ शेयर जो हैं वो बाज़ार में अवेलेबल हैं ट्रेड या इन्वेस्ट करने के लिए। अगर हम जून चौबीस में जो अभी रिजल्ट आए हैं, जो पिछले जून तेईस के मुकाबले सत्तावन परसेंट की ग्रोथ है, ठीक है, अर्निंग्स में, और बारह परसेंट की जो ग्रोथ है वो सेल्स के अंदर है। बाकी अगर हम प्राइस टू अर्निंग देखें तो एक सौ निन्यानवे है, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव नज़र आ रहा है। लेकिन अगर अर्निंग्स बढ़ती जाती हैं तो आपकी पी रेशो कम होती जाएगी, लेकिन अगर अर्निंग्स नहीं बढ़ती और पी रेशो पहले से ही बहुत ज़्यादा है प्राइस टू अर्निंग, तो बहुत ज़्यादा खतरा होता है कि स्टॉक बहुत तेज़ी के साथ नीचे भी आ सकता है। तो इसलिए क्या होता है कि ऐसे स्टॉक जिनकी पी हाई है और एक आधा क्वार्टर भी उनका अच्छा नहीं आया तो स्टॉक करेक्शन कर सकता है। बाकी अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर ने पिछले क्वार्टर से कुछ भी कम नहीं किया है, पचासी पॉइंट छह एक परसेंट प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड्स ने कम किया है इस क्वार्टर में, काफ़ी ज़्यादा कम किया है, दो पॉइंट आठ नौ परसेंट से एक पॉइंट नौ पाँच परसेंट पे आ गए म्यूचुअल फंड, तो वो उन्होंने माल बेचा है। इंश्योरेंस कंपनीज ने इसमें बढ़ाया है, एफ I eyes ने भी बढ़ाया है, डबल कर दिया, ऑलमोस्ट डबल तो नहीं, सेवेंटी एट्टी परसेंट बढ़ाया है। बैंक्स के पास कोई माल नहीं है, इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स ने घटाया है इसके अंदर, और जो दूसरे लोग हैं बड़े एच एन आई हो सकते हैं, कुछ हो सकते हैं, उन्होंने भी इसके अंदर अपना माल घटाया है। बाकी हम इंपॉर्टेंट की रेशियोज वगैरह हैं जो उनको देख लेते हैं। आफ्टर टैक्स मार्जिन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले साल के मुकाबले बारह पॉइंट इकसठ से तिरेपन पॉइंट चौहत्तर हुए हैं जो दो हज़ार चौबीस में, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग साइन है कि कंपनी के पास जो पीछे पैसा पड़ा हुआ वो अच्छा खासा है।
मार्जिन इनके अच्छे हैं। लेकिन सेल्स जो है पिछले साल के मुकाबले बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी, ठीक है, सिर्फ एक परसेंट का ही इसमें इजाफा हुआ है। नेट इनकम जो है वो तीन सौ अट्ठाईस परसेंट बढ़ी है दो हज़ार तेईस के मुकाबले, क्योंकि अगर आप देखेंगे तब वो माइनस में थी, अभी बढ़ी है। ई पी एस जीरो रुपये जीरो पॉइंट सैंतीस रुपये से लेके एक रुपये उनचास पैसे होगी, तो एक ये एक अच्छा साइन है, ठीक है। डेट जो है, लॉन्ग टर्म डेट जो है कंपनी के ऊपर, वो भी कम होता हुआ नजर आया है। दो हज़ार तेईस में दो सौ तीन करोड़ था, अभी उनसठ करोड़ रह गया है, तो ये भी एक अच्छा साइन है कि कंपनी जो है वो अपने डेट कम कर रही है। बाकी हम थोड़ा ईयर टू ईयर बेस के ऊपर जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है उसको देखें तो पिछले साल पाँच सौ चौदह करोड़, अभी पाँच सौ चौंतीस करोड़, तो ये एक अच्छी बात है, ठीक है। पिछले साल के मुकाबले रेवेन्यू भी बढ़ा है, आठ सौ अट्ठाईस करोड़ के मुकाबले नौ सौ पचास करोड़ हुआ है, तो ये एक अच्छी बात है, ठीक है। एक्सपेंसिव्स कम हुए हैं कंपनी के पिछले साल के मुकाबले, सात सौ पचहत्तर करोड़ से पाँच सौ तिरासी करोड़। प्रॉफिट लॉस जो है बिफोर टैक्स है वो भी बढ़ा है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, ठीक है। तो अर्निंग्स मतलब ओवरऑल मुझे पिछले साल के मुकाबले इस साल के तो अच्छे नज़र आ रहे हैं। बाकी हम क्वार्टर टू क्वार्टर अगर हम देखें तो इस क्वार्टर में बहुत ज़्यादा कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। जो इनकम फ्रॉम ऑपरेशन है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, ठीक है, एक सौ चालीस करोड़ थी, अभी एक सौ चालीस करोड़ रह गई है, एक कम हुई है। उसके बाद टैक्स इनको ज़्यादा देना पड़ा है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। उसके बाद अर्निंग्स जो हैं पिछले उसके मुकाबले थोड़ी सी कम हुई है, ठीक है। तो क्वार्टर टू क्वार्टर थोड़ी सी परफॉर्मेंस डाउन है, लेकिन ओवरऑल अगर हम ईयर टू ईयर बेस के ऊपर देखें तो अच्छी परफॉर्मेंस मुझे नज़र आ रही है। फंडामेंटल ओवरऑल बुरे नहीं है। चलिए अब हम चार्ट पे चलेंगे और वहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं कि ओवरऑल स्टॉक जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा मुझे लगता नहीं इसको टाइम हुआ है लिस्ट हुए, अक्टूबर तेईस से लिस्ट हुआ नज़र आ रहा है। N S E का चार्ट जो है वो मुझे दिखा रहा है। बाकी एक बार हम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म चार्ट को देखते हैं पहले, ठीक है, यानी कि वीकली चार्ट को देखते हैं। देखिए ये बीस हफ्तों की एवरेज है, ये दस हफ्तों की मूविंग एवरेज है। आज की डेट में दस हफ्तों की मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, शॉर्ट टर्म के अंदर थोड़ा सा स्टॉक प्रेशर में नजर आ रहा है। लेकिन अब हम डे चार्ट के ऊपर एक बार देखने की कोशिश करेंगे। देखिए डे चार्ट में शॉर्ट टर्म में स्टॉक प्रेशर में है। क्यों है ऐसा कह रहा हूं मैं, क्योंकि अपने बीस दिनों की मूविंग एवरेज और दस हफ्तों की मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखें इस तरीक को, ये ये कौन सा डेट है, इक्कीस जून दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे एक बहुत बड़ा वॉल्यूम बना था। इसका क्या मतलब है कि ये जो हमारी कैंडल है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगी, ठीक है।
आ, इसका जो हाई है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। इसका हाई कहाँ पर खड़ा है, तीन सौ अठारह रुपीज़ के ऊपर। तो हमें जो प्राइस एक्शन है और साथ में जो हमारा वॉल्यूम है वो हमें क्या बता रहा है कि अगर इसने वापसी करनी है स्टॉक में तो एटलीस्ट तीन सौ अठारह रुपये के ऊपर टिके। अगर ये तीन सौ अठारह रुपये के ऊपर नहीं टिक पाता तो इसके नीचे के दरवाजे थोड़े से खुल सकते हैं, ठीक है। कहाँ के खुल सकते हैं वो हम एक बार देख लेते हैं। पहले हम इसी कैंडल का जो लो है उसको भी मार्क कर लेते हैं, तीन सौ एक रुपये के आसपास है, ठीक है। लेकिन इसका जो हाई है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे बायर ने वॉल्यूम अच्छा खासा बनाया था, तो इसलिए इसका हाई हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नो डाउट लो भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन शुरुआत में, ठीक है, अगर मैंने लिए लेना होता या कुछ होता तो मैं एक बार यहाँ से निकल गया होता, क्योंकि बीस दिनों के नीचे और दस हफ्तों के नीचे ट्रेड कर रहा है स्टॉक। मुझे नहीं पता ये यहाँ से वापस जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा, लेकिन मेरा क्या काम है, अपने रूल को फॉलो करना और उसमें से निकल जाना। बाकी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक जो है वो यहाँ से अब लोअर हाइज बनाने शुरू हो गया। पिछला जो हाई बना था वो तीन सौ साठ रुपये पे बना, अगला जो हाई बना तीन सौ चौवन पे बना है, लोअर हाइज बना रहा है स्टॉक। इसका क्या मतलब है कि स्टॉक वॉलेटाइल रह सकता है, ठीक है, टाइम लग सकता है, और जो हमारी मूविंग एवरेजेस हैं वो भी हमें यही बता रही है, ठीक है। तो अभी के लिए तीन सौ अठारह रुपीज़ इंपॉर्टेंट है। बाई चांस वहाँ नहीं टिक पाता फिर तीन सौ एक रुपीज़, ठीक है। बाकी जो एक मेजर सपोर्ट का एरिया इसका है वो ये एरिया है जहाँ पे पिछली बार इसको थोड़ा रेजिस्टेंस मिला था, तो वो है दो सौ पैंसठ रुपीज़। अब जैसे मेरे उस दोस्त ने पूछा है कि मैं लेना चाहता हूँ इसको, तो कौन सा ऐसा लेवल है जहाँ पे इसको कैप्चर किया जा सकता है, जहाँ पे एक अच्छा रिस्क और रिवॉर्ड रहेगा। मुझे क्या लगता है जिस तरीके की मार्केट की कंडीशन है, बाई चांस स्टॉक नीचे की तरफ आता है और दो सौ पैंसठ रुपये के आसपास अगर मिलता है तो वहाँ पे एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होगी इसको ग्रैब करने की, ठीक है। बाकी अभी के लिए तीन सौ अठारह ऊपर का और नीचे का तीन सौ एक रुपये का ध्यान आप रखें कि किस तरीके से स्टॉक जो है बिहेव कर रहा है वहाँ पे, ठीक है। बाकी लोअर हाइज बना रहा है स्टॉक, ठीक है, तो इसलिए क्या है क्योंकि ओवरऑल मार्केट के जो सिनेरियो हैं वो थोड़े से चेंज होते हुए नजर आ रहे हैं, तो बाजार जो है वो वॉलेटाइल रह सकता है, स्टॉक्स भी वॉलेटाइल रह सकते हैं। तो ऐसे टाइम के ऊपर वेट एंड वॉच करना ज़्यादा समझदारी है, ना कि हीरो बनना जो कि आपको परेशान कर सकता है अगर आप हीरो बनने की कोशिश करेंगे और कहेंगे कि मैं भी देखता हूँ कि कितना नीचे तक जाए। हमेशा याद रखिए, जब मार्केट की कंडीशन पुअर होती है, यानी सेंटीमेंट थोड़े से डाउन होते हैं, तो कोई भी सपोर्ट काम नहीं करती, और जब सारी दुनिया बुलिश होती है, ठीक है, सारे एक्साइटेड होते हैं, तो कोई भी रेजिस्टेंस काम नहीं करता, ठीक है। तो इसलिए मैं ये सपोर्ट बना लूँ, मैं ये सपोर्ट बना लूँ, कल को अगर सेंटीमेंट ही चेंज हो जाए, डर हो जाए, लोगों को ये हो जाए कि भैया बड़ी करेक्शन शुरू हो गई है कुछ, तो आपके सपोर्ट एरिया कुछ भी काम नहीं करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। बाकी हम अगर हम देखें पूरे एक साल का ऐसा प्राइस जहां सबसे ज़्यादा वॉल्यूम खड़ा है की एवरेज खड़ी है, वो दो सौ बारह रुपये के ऊपर है। स्टॉक आप देखेंगे यहीं पे बेस बनाया था दो सौ बारह के ऊपर, फिर उसके बाद अच्छा खासा ऊपर गया। अब हम लास्ट के छः महीने का देखते हैं कि कहाँ पे क्या कह रहा है। लास्ट के सिक्स मंथ्स का दो सौ इक्यावन रुपीज़ के ऊपर, और लास्ट के तीन महीने का अगर हम देखें दो सौ चौरासी रुपीज़ के ऊपर, और लास्ट के एक महीने का अगर हम देखें तो तीन सौ पंद्रह रुपीज़ के ऊपर, ठीक है। तो बिल्कुल शॉर्ट टर्म के अंदर जैसे हमने शुरू में डिस्कस करा, थोड़ा सा प्रेशर में है। वॉल्यूम भी हमारे यही बता रहे हैं कि तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास थोड़ा सा वॉल्यूम इसका बन रहा है। यहाँ पे भी अगर मैं देखूँ तो शॉर्ट टर्म में अपने मोमेंटम जो है वो नेगेटिव जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत मुझे अभी तो नहीं नज़र आ रही, ठीक है। लेकिन हमेशा याद रखिए कि जो करेक्शनें हैं वो शॉर्ट टर्म से ही शुरू होंगी और बड़े समय में कन्वर्ट होंगे। लेकिन कंपनी के अगर फंडामेंटल अच्छे हों तो मुझे क्या लगता है तीस पैंतीस परसेंट तक की करेक्शन आती है एक हेल्दी मार्केट के अंदर, ठीक है, और वो फिर उनको लेने की भी अपॉर्चुनिटी होती है। लेकिन अगर ओवरऑल मार्केट ही थोड़ी सी वीक हो जाए तो हमें नहीं पता कहाँ तक कोई स्टॉक जा सकता है, ठीक है। तो ये रहा J S W infrastructure का जो हाल है, आपको I hope समझ आ गया होगा। बाकी कोई भी अगर आपका प्रश्न हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। इस चैनल से अगर हेल्प मिल रही है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। Thank you guys, take care, bye for now.